दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि भारत एक twin engine deck based fighter aircraft बना रहा है, जो कि हमारी Indian navy के एयरक्राफ्ट कैरियर से इस्तेमाल किया जाएगा। ये एक 26 टन का twin engine deck based fighter aircraft है। इसके लिए एक नए इंजन की ज़रूरत है, लेकिन इसके लिए अभी किसी भी इंजन को चुना नहीं गया है। अभी General electric, जो कि एक अमेरिकन कंपनी है, वो F four zero four G E I N twenty engine को हमारे तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्ट के लिए प्रोवाइड कर रही है और तेजस मार्क वन एयरक्राफ्ट के लिए प्रोवाइड कर रही है। हमारे तेजस मार्क टू एयरक्राफ्ट में भी इसी कंपनी के एफ फोर वन फोर इंजन का इस्तेमाल किया जाएगा। लेकिन अभी twin engine deck based fighter aircraft के लिए भी ऐसा कहा जा रहा था कि इसमें दो F four one four I N X six engine लगाए जाएंगे, जो कि नाइन्टी एट के एन का थ्रस्ट प्रोड्यूस करते हैं। लेकिन अभी ऐसी जानकारी आ रही है कि इस एयरक्राफ्ट के लिए General electric उसके नए F four one four G E four hundred engine को ऑफर कर रहा है, जिनको पहले F four one four enhanced engine का नाम दिया गया था। यहाँ पर आपको बता दें कि F four one four enhanced engines वो इंजन्स हैं जिसके बारे में General electric ने ऐसा बताया था कि जो उनका F four one four I N S six engine है, ये उसका एक एनहेंस्ड वेरिएंट होगा, जो कि हमारे AMCA फाइटर एयरक्राफ्ट में भी इस्तेमाल किया जाना था और इसी इंजन को हमारे तेजस मार्क टू एयरक्राफ्ट के लिए भी ऑफर किया जा रहा था। अभी इस इंजन को नया नाम दे दिया गया है। इसके बारे में General electric का कहना है कि ये F four one four G E four hundred engines पुराने इंजन की रिलायबिलिटी, मेंटेनेबिलिटी और ऑपरेटेबिलिटी को कंबाइन करते हैं और इसके साथ ही इस नए इंजन में 35% ज़्यादा थ्रस्ट भी है। ये 116 के एन थ्रस्ट क्लास का इंजन होने वाला है, जो कि एयरक्राफ्ट की परफॉर्मेंस को काफ़ी इंप्रूव करने वाला है। ये इस एयरक्राफ्ट की सर्वाइवेबिलिटी और पेलोड कैरिंग कैपेसिटी और इसकी परफॉर्मेंस को भी इंप्रूव कर सकता है। यहाँ पर आपको बता दें कि इस इंजन को हमारे AMCA फाइटर जेट के लिए भी कंसिडर किया जा सकता है। हमारा AMCA फाइटर जेट भी twin engine deck based fighter aircraft जितनी ही वेट कैटेगरी वाला एयरक्राफ्ट होने वाला है और उसके लिए भी हमें हमें एक एडवांस्ड इंजन की ज़रूरत है। और इससे पहले आपको बता दें कि हमारे AMCA मार्क वन एयरक्राफ्ट के पहले कुछ एयरक्राफ्ट में General electric के G E F four one four engine का ही इस्तेमाल किया जाना था और ऐसी जानकारी थी कि इनमें General electric के एनहेंस्ड इंजन का ही इस्तेमाल किया जाना था। अभी अमेरिकन नेवी General electric के F four one four G E four hundred engine की डेवलपमेंट को फंड कर रही है, जो कि उनके सुपर हॉर्नेट एफ एटीन एयरक्राफ्ट में इस्तेमाल किए जाएंगे। इन इंजन्स के बारे में ऐसी जानकारी है कि ये 2024 तक अमेरिकन नेवी को डिलीवर कर दिए जाएंगे। इससे पहले अमेरिकन नेवी ने 48 इंजन्स General electric से खरीदे हैं।
ऐसी कंफर्मेशन मिली है कि जो F four one four G E four hundred engine होंगे वो प्लग एंड प्ले टाइप के इंजन्स होंगे, यानी कि जो भी एयरक्राफ्ट अभी General electric के F four one four I N S six engine का इस्तेमाल कर रहे होंगे, उन सभी एयरक्राफ्ट में इस नए इंजन्स का इस्तेमाल किया जा सकेगा, क्योंकि ये दोनों इंजन ही सेम लेंथ और डायमीटर और वेट वाले हैं और इसके लिए किसी नए एयरक्राफ्ट में कोई भी चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं है। और जिस एयरक्राफ्ट में पुराने F four one four I N S six engine का इस्तेमाल किया जाएगा, उसी एयरक्राफ्ट में नए जी ई फोर हंड्रेड इंजन का भी इस्तेमाल किया जा सकेगा। और इसके साथ ही ये ईंधन की भी ज़्यादा खपत नहीं करता है, इसकी फ्यूल एफिशिएंसी भी पुराने I N S six engine के मुकाबले की ही है। आसान शब्दों में बात करें तो इस इंजन को Tejas mark two, twin engine deck based fighter aircraft, M C A mark one और मार्क टू एयरक्राफ्ट में इस्तेमाल किया जा सकेगा और उनके इंटरनल स्ट्रक्चर में ज़्यादा चेंजेस भी नहीं करने पड़ेंगे। General electric के F four one four I N S six engine को पहले ही हमारे तेजस मार्क टू एयरक्राफ्ट के लिए सिलेक्ट कर लिया गया है। ये 98 के एन का थ्रस्ट प्रोड्यूस करते हैं और इसके लिए एक दर्जन के करीब इंजन्स पहले ही भारत को मिल चुके हैं। तेजस मार्क टू प्रोग्राम में General electric को 100 से ज़्यादा नए इंजन्स का ऑर्डर मिलने की उम्मीद है और इसके साथ ही अभी Indian air force ने 170 तेजस मार्क टू एयरक्राफ्ट की रिक्वायरमेंट को पुट अप कर दिया है, जिसके बाद अभी इन इंजन की रिक्वायरमेंट भी ज़्यादा बढ़ जाएगी और इसी इंजन रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए हम General electric के F four one four G E four hundred engine का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि हमारे तेजस मार्क टू एयरक्राफ्ट को ज़्यादा कैपेबिलिटी भी दे सकते हैं। इसके साथ ही हमारा देश एक नए इंजन को डेवलप करने के ऊपर काम कर रहा है, जो कि 110 के एन क्लास थ्रस्ट वाला होगा, जो कि हमारे M C A mark two fighter program में इस्तेमाल किया जाएगा। और जब ये इंजन डेवलप हो जाएगा तो हमारे एयरक्राफ्ट में इस्तेमाल किए जाने वाले General electric के इंजन्स को अगले 10 सालों के बाद रिप्लेस करना शुरू कर दिया जाएगा और उनमें एक इंडिजिनस इंजन या एक जॉइंट वेंचर में प्रोड्यूस किए गए इंजन का इस्तेमाल किया जाएगा। हमारा जो M C A mark one aircraft है उसमें पहले F four one four I N S six engine का इस्तेमाल करने का प्लान था, जो कि 98 के एन का थ्रस्ट प्रोड्यूस करता है। लेकिन अगर अभी भारत General electric के F four one four G E four hundred engine को खरीदने का प्लान करता है, जो कि एक सौ सोलह के एन के थ्रस्ट वाला है, तो यही इंजन का इस्तेमाल M C A mark one fighter jets में भी किया जा सकेगा। यहाँ पर आपको बता दें कि हमारे जो सभी नए इंडिजिनस फाइटर एयरक्राफ्ट होंगे, जिनमें Tejas mark one A, mark two, twin engine deck based fighter aircraft, M C A mark one और मार्क टू एयरक्राफ्ट हैं, उन सभी को उनके 40 साल के लाइफ टाइम में 2.5 इंजन्स की ज़रूरत होगी। और General electric को यही उम्मीद है कि वो इन्हीं फाइटर एयरक्राफ्ट के लिए अपने इंजन्स को प्रोवाइड करे, ताकि वो भारत का एक ही अल्टरनेटिव बना रहे और हमारे सभी फाइटर एयरक्राफ्ट में General electric के इंजन ही इस्तेमाल किए जाएं। जब तक भारत एक लोकल अल्टरनेटिव इंजन नहीं डेवलप कर लेता तो तब तक हमें General electric के ऊपर ही डिपेंडेंट रहना होगा और उनके इंजन्स का ही इस्तेमाल करना होगा। और जैसा कि आप जानते हैं कि भारत और यूके मिलकर एक नए इंजन की डेवलपमेंट के ऊपर बात कर रहे हैं।
जिसमें डीआरडीओ और रोल्स रॉयस पार्टनरशिप में एक नया 110 केएन से ज़्यादा की कैपेसिटी वाला इंजन डेवलप करने वाले हैं, जो कि हमारे AMCA Mark two aircraft में इस्तेमाल किया जाएगा। और जो नया इंजन होगा उसकी कैपेबिलिटीज़ भी General electric के F four one four G E four hundred engine के मुकाबले की होंगी। तो ऐसा कहा जा सकता है कि General electric एक ऐसी ऑफर इसलिए दे रहा है ताकि वो अपने इंजन्स के लिए ज़्यादा ऑर्डर ले सके और वो भारत के एरो इंजन मार्केट में अप, अप, अपनी मोनोपोली बनाए रख सके। इसके साथ ही यहाँ पर आपको बता दें कि इससे पहले अमेरिका के साथ उनके General electric इंजन्स के लिए जो एक डील होनी थी उसके बारे में ऐसा कहा गया था कि भारत को उसके कोर इंजन की ट्रांसफ़र ऑफ टेक्नोलॉजी मिलनी है, लेकिन उसको लेकर कुछ डिसएग्रीमेंट हो गया था, जिसके बारे में ऐसा बताया गया था कि अभी वो डील्स रुक गई हैं और हम एक नया इंजन General electric के साथ मिलकर नहीं डेवलप करेंगे। जिसके बाद भारत अब यूके के साथ मिलकर एक नया इंजन डेवलप करना चाहता है और उसको लेकर भी ऐसी जानकारी आई है कि जो एरो इंडिया 2021 शो होने वाला है उसमें रोल्स रॉयस और डीआरडीओ के बीच एक नई पार्टनरशिप अनाउंस हो सकती है, जिसमें एक नया इंजन दोनों कंपनीज मिलकर डेवलप करेंगी। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप इसको जरूर लाइक और शेयर करें। Thanks for watching this video. जय हिंद, जय भारत।